एंड I am sorry बच्चों, आज थोड़ा सा हम लेट हो गए। सभी बच्चे तुरंत लाइव आ जाएँगे, वीडियो को एक बार शेयर कर देंगे। सभी बच्चे लाइव आ जाएँ और वीडियो को एक बार शेयर कर दें। और बच्चों आप सबकी पढ़ाई कैसी चल रही है तुरंत एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। पहले सभी बच्चे लाइव आ जाएँ बिना देर किए, सभी बच्चे लाइव आएँगे। और जी अर्चना, अभी हम लाइव आए हैं तो जवाब नहीं दे सकते थे, पहले लाइव नहीं थे। And, uh, Geetu Singh ji good evening, Anita, Vijay Lakshmi, Jyoti, Santosh, Sneha, Gargi, Asha, Sonam, Pragya, Isha Sharma, Parveen, Sama Parveen, uh, Preeti, Manorama, बच्चों सभी को good evening and thank you so much बच्चों फॉर ज्वाइनिंग। सभी बच्चे एक बार लाइव आ जाएँ, वीडियो को शेयर कर देंगे। सभी बच्चे एक बार वीडियो को शेयर करेंगे। और आज बच्चों 50 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और टेस्ट नंबर 25 है बच्चों, टेस्ट नंबर 25 आज देखेंगे हम। और सभी बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में बताएँगे कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है बच्चों। सभी बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में बताएँगे। और बिना देर के चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, एचआईवी विषाणु किसी व्यक्ति की रोग क्षमता, रोध क्षमता किस प्रकार कमजोर करते हैं? एचआईवी विषाणु किसी व्यक्ति की रोध क्षमता किस प्रकार कमजोर करते हैं? और आज के क्वेश्चन बच्चों मॉडरेट टू टफ है थोड़े, तो घबराने वाली कोई बात है नहीं, घबराना तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आज आपको इस आपका स्कोर बिगड़ने वाला है, मुझे पूरा उम्मीद है। बिना देर के सभी बच्चे एक बार वीडियो को शेयर करो। बच्चों 341 बच्चे हैं, जल्दी से शेयर करो। पहले संख्या तुरंत बढ़ाएँगे सभी बच्चे, सुनते नहीं है बात को, मतलब कह कह के हम थक जाते हैं बच्चों। संख्या बढ़ा लिया करो बिना सोचे समझे, बिना कहे भी। ओके, अ, शांति। सभी बच्चे आंसर करेंगे पहले प्रश्न का, एचआईवी विषाणु किसी व्यक्ति की रोध, रोध क्षमता किस प्रकार कमजोर करते हैं? मस्तूल कोशिकाओं को नष्ट करके, पट्टी कणिकाओं यानी प्लेटलेट्स को नष्ट करके, रक्ताणुओं को नष्ट करके या लसिकाणुओं को नष्ट करके। बहुत इजी प्रश्न है बच्चों, और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 1 का option D. Option D is the right बच्चों, लसिकाओं को नष्ट करके बच्चों, ठीक है। और पता है बच्चों कि लेंटी वायरस एचआईवी एक लेंटी वायरस यानी कि रेट्रो वायरस परिवार का सदस्य है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, पिछले 20 वर्षों में मलेरिया की कमी दर्शाता है बच्चों, क्या दर्शाता है? पिछले 20 वर्षों में मलेरिया की कमी क्या इंगित करता है, क्या दर्शाता है? और बच्चों एक बार वीडियो को शेयर करेंगे तुरंत, पहले सभी बच्चे एक बार वीडियो को शेयर कर दे। और I am sorry बच्चों, कल मैं लाइव नहीं आ पाया था क्योंकि मैंने बताया था कि, अ, शादी में जाना है मुझे। सभी बच्चे ऐसा करेंगे, पिछले 20 वर्षों में मलेरिया की कमी दर्शाता है एपिडेमिक प्रवृत्ति, सेकुलर प्रवृत्ति, ऋतु अनुसार प्रवृत्ति या नकली संबंध।
सभी बच्चे आंसर करेंगे। पहले दूसरे प्रश्न का, पिछले बीस वर्षों में मलेरिया की कमी क्या दर्शाता है बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा टू का option B, option B is the right बच्चों, सेकुलर प्रवृत्ति। पिछले पचास वर्षों में मलेरिया की कमी सेकुलर प्रवृत्ति को दर्शाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, और आज हलवा वाला प्रश्न मिल, देखने को शायद ही मिले बच्चों। श्री एक्स, श्री एक्स एक व्यक्ति है, एक्स मोटापे के लिए डाइट पर है, वह अपनी कुछ पसंदीदा मिठाई आइसक्रीम में से चाहते हैं, लेकिन उन्हें अपनी अतिरिक्त कैलोरी की भी याद दिलाई जाती है। संघर्ष के प्रकार को पहचानें, किस प्रकार का संघर्ष है ये बच्चों। और बच्चों अभी भी हमारी संख्या बहुत नॉमिनल है, तो प्लीज एक बार शेयर करेंगे, थोड़ा संख्या बढ़ानी है बच्चों। सभी बच्चे एक बार वीडियो को शेयर कर दें, कभी हमारी भी खुशी का ध्यान रखा करो बच्चों, शेयर कर दो। दृष्टिकोण संघर्ष बच्चों, यहाँ पे डैश रहेगा, ठीक है बच्चों, यहाँ पे भी एक डैश रहेगा, यहाँ पे भी रहेगा बच्चों, और यहाँ पर भी रहेगा, ठीक है। दृष्टिकोण, दृष्टिकोण संघर्ष, दोहरे दृष्टिकोण परिहार संघर्ष, परिहार परिहार संघर्ष या दृष्टिकोण परिहार संघर्ष। आज के प्रश्न लग रहे हैं ना बच्चों इजी हलवा वाले, आज करो आप लोग, फिर मैं इसको देखता हूँ लास्ट में। ओके नैतिक, और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थ्री का option D, option D is the right बच्चों। दृष्टिकोण परिहार संघर्ष, मिस्टर एक्स मोटापे के लिए डाइट पर हैं, वह अपनी पसंदीदा मिठाई में से अगर कुछ चाहते हैं लेकिन उनके अतिरिक्त कैलोरी की याद आ रही है, तो ऐसे में बच्चों वह दृष्टिकोण परिहार संघर्ष से जूझ रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। आ, नहीं आ, साक्षी पनीर तो था, इतना जल्दी नहीं खत्म हो पाएगा, बहुत सारा था बच्चों। एसडीएम की शादी थी, बड़ी पार्टी थी, कई सारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी आए थे, कई सारे डीएम आए थे, लगभग बच्चों पच्चीस छब्बीस एसडीएम आए थे, पच्चीस छब्बीस एसडीएम आए थे, और लगभग दो तीन डीएम आए थे बच्चों, दो तीन डिस्ट्रिक्ट के डीएम आए थे, और फिर एक एसएसपी आए थे गाजियाबाद के, मतलब बहुत सारे लोग बच्चों आए थे, बहुत सारे लोग आए थे, और डिप्टी एसपी भी कई सारे आए थे, डीएसपी भी कई सारे आए थे। और फोर का राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D, option D is the right बच्चों, ठीक है। मजबूत तथा स्वस्थ अस्थि अस्थियाँ बनाने के लिए विटामिन डी अनिवार्य क्यों है? तो मजबूत तथा स्वस्थ अस्थियाँ बनाने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, नशीली दवाओं के उपयोग से शरीर की प्रतिक्रिया में होने वाली कमी को कहा जाता है। सभी बच्चे आंसर करेंगे। बच्चों मैंने कितनी बार बताया है कि एडमिट कार्ड आ जाएगा बच्चों अट्ठाईस तीस के बीच में।
कोई बात नहीं सोनम, कोई बात नहीं। अगर कोई हमारी शिकायत करता भी है तो मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं है बच्चों। सबका दृष्टिकोण अलग अलग होता है, सब एक दृष्टिकोण के नहीं हो सकते बच्चों। अगर हो सकता है किसी को मेरी क्लास बुरी लगती हो तो इसमें कोई शिकायत वाली बात नहीं है, कोई बात नहीं। हमें किसी से बच्चों कोई शिकायत नहीं है। हमारी शिकायत अगर कोई कोई कहीं करता भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हो सकता है मेरे में कमी हो, ये भी तो हो सकता है बच्चों। राइट आंसर फाइव का हो जाएगा option D, option D is the right बच्चों, ठीक है। सहनशीलता, सहनशीलता इज द राइट आंसर बच्चों, ठीक है। नशीली दवाओं के उपयोग के शरीर की प्रतिक्रिया में होने वाली कमी को सहनशीलता कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों। एनालिसिस एवं इंटरप्रिटेशन कौन सी फेज में आते हैं? एनालिसिस एवं इंटरप्रिटेशन कौन सी फेज में आते हैं? Assessment phase, diagnosis phase, evaluation phase या प्लानिंग फ़ेज़? सभी बच्चे आंसर करेंगे। और बच्चों संख्या हमारी नहीं बढ़ रही है, थोड़ा सा शेयर करो जल्दी से। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों सिक्स का option A, option A is the right बच्चों। Assessment phase, assessment phase is the right answer. Next प्रश्न निकलेंगे बच्चों। रुधिर के स्कंदन में मदद करने वाले विटामिन है। रुधिर के स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन है ए, डी, बी या के। ऑप्शन चूज करेंगे तुरंत बच्चों। सभी बच्चे आंसर करेंगे। रुधिर के स्कंदन में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा सेवन का option B, option B is the right बच्चों, ठीक है। सॉरी बच्चों, सॉरी इसका डी के होगा बच्चों, ठीक है, डी होगा। वो एक्चुअली क्वेश्चन तो इधर उधर हो गया था, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा, के हो जाएगा, ठीक है बच्चों। रुधिर के थक्का बनाने में विटामिन के सहायक होता है। और बच्चों इसके, इसे फिलोक्विनोन भी कहा जाता है। रक्षा होने पर प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन एंजाइम की मदद से थ्रोम्बिन में परिवर्तित हो जाता है और यह रक्त को थक्का बनाने में लगता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। Vitamin B, vitamin C, vitamin D या विटामिन के। सभी बच्चे आंसर करेंगे। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है बच्चों।
कोई बात नहीं साक्षी, कोई बात नहीं। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों एट का option B, option B is the right बच्चों, option B is the right. Next प्रश्न निकलेंगे, यानी विटामिन सी हो जाएगा। खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध ज्ञात स्रोत क्या है बच्चों? खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध स्रोत क्या है? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option C, option C is the right. Soybean और मूंगफली, सोयाबीन और मूंगफली बच्चों खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध स्रोत हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, हृदय के लिए सबसे अधिक लाभदायक खाद्य तेल कौन सा है? हृदय के लिए लाभदायक, सबसे अधिक लाभदायक खाद्य तेल कौन सा है बच्चों? बटर ऑयल तेल, आलू यानी ज्योतिन का ऑयल यानी ज्योतिन जैतीन का तेल, रेड रेप स्पीड ऑयल यानी तौरिया का तेल या सरसों का तेल। सभी बच्चे आंसर करेंगे तुरंत। हृदय के लिए सबसे अधिक लाभदायक खाद्य तेल कौन सा है? और बच्चों टेन का राइट आंसर हो जाएगा option B olive oil. Olive हो जाएगा बच्चों, ये ऑल लिखा हुआ है, ऑलिव हो जाएगा, ठीक है, ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल हृदय के लिए सबसे अधिक लाभदायक होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, अस्थि में खनिज सामग्री की गणना किसके द्वारा की जाती है? सभी बच्चे आंसर करेंगे तुरंत। अस्थि में खनिज सामग्री की गणना किसके द्वारा की जाती है? एक्सरे, दोहरी ऊर्जा एक्सरे अवशोषण क्षमता मापक, अल्ट्रासाउंड या स्पेक्ट्रोमीटर के द्वारा। सभी बच्चे आंसर करेंगे तुरंत। अस्थि में खनिज सामग्री की गणना किसके द्वारा की जाती है? सभी बच्चे आंसर कर देंगे तुरंत। और बच्चों राइट आंसर हो जाएगा इलेवन का option B, option B is the right बच्चों, option B is the right. दोहरी ऊर्जा एक्सरे अवशोषण क्षमता मापक के द्वारा, दोहरी एक्सरा ऊर्जा एक्सरे अवशोषण क्षमता के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, मिस्टर एक्स बेरियाट्रिक सर्जरी करवाया है और डोपिंग सिंड्रोम से जुड़ी आयरन की कमी विकसित की। ठीक है बच्चों, मिस्टर एक्स ने बेरियाट्रिक सर्जरी करवाया और डोपिंग सिंड्रोम से जुड़ी आयरन की कमी विकसित की है। मिस्टर एक्स के लिए आयरन की कमी के एनीमिया के कारण की पहचान करें। है ना बच्चों, अच्छे वाले प्रश्न। आज तो आप लोग हलवा नहीं कह सकते ना, हमने भी आज खूब टफ खोजे हैं, फिर आप बनवाया है कि आज आप लोग शिकायत ना करें कि सर बड़े इजी क्वेश्चन है।
सभी बच्चे आंसर करेंगे। ध्यानपूर्वक पहले प्रश्न को देखें। मिस्टर एक्स ने, ये में लिखा गया बच्चों, ने होगा। मिस्टर एक्स ने बेरियाट्रिक सर्जरी करवाया और डंपिंग सिंड्रोम से जुड़ी आयरन की कमी विकसित की। मिस्टर एक्स के लिए आयरन की कमी के एनीमिया के कारण की पहचान करें। सभी बच्चे आंसर कर देंगे और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D. Option D is the right बच्चों, ठीक है। बैरिएट्रिक सर्जरी में किसी व्यक्ति के शरीर में उपस्थित अतिरिक्त फैट को सर्जिकल तरीके से हटाया जाता है। प्रश्नानुसार बैरिएट्रिक सर्जरी और डंपिंग सिंड्रोम से जुड़ी आयरन की कमी विकसित होने से एनीमिया होने के जोखिम हो जाता है बच्चों, ठीक है। और सर्जरी के कारण कैल्शियम आयरन की खराब अवशोषण होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। धमनी रक्त के नमूना समान पीएसीओ रेंज क्या है? यहाँ पे टू होगा बच्चों, पीएसीओ टू। धमनी रक्त के नमूने की समान पीएसीओ टू रेंज क्या है बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D. Option D is the right. पैंतीस से पैंतालीस एच जी, पैंतीस से पैंतालीस एच जी बच्चों हो जाएगा एम जी प्रति हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। गैस्ट्रिक ग्रंथि की मुख्य कोशिका क्या साबित करती है? गैस्ट्रिक ग्रंथि की मुख्य कोशिका क्या साबित करती है बच्चों? आंसर करेंगे तुरंत, सभी बच्चे आंसर कर देंगे। जी बच्चों बिल्कुल, आज तो कंफ्यूजन नहीं, आज तो हालत खराब हो रहे होंगे आप सभी के, क्योंकि क्वेश्चन कई सारे ऐसे हैं जो आप लोग सुने भी नहीं होंगे बच्चों। काफी मैंने कुछ क्वेश्चन को बड़े टफ भी रखे, मॉडरेट क्वेश्चन है सारे, लेकिन मैक्सिमम टफ हैं। आप ही लोग कहते थे ना सर बहुत हलवा कराते हैं, तो इसलिए मैं सोचा ठीक है आज मैं आप लोग को मिर्ची खिलाता हूँ, रोज हलवा तो खाते ही हैं। और फोर्टी का क्या आंसर हो जाएगा बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों फोर्टी का, फोर्टीन का option B, option B is the right. Pepsinogen, pepsinogen is the right answer बच्चों। गैस्ट्रिक, गैस्ट्रिक ग्रंथि मुख्य कोशिका क्या साबित करती है? तो पेप्सिनोजन का श्रवण करती है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। और बच्चों मैं बता दूँ, पेप्सिनोजन एक शक्तिशाली प्रोटीन पाचक एंजाइम है बच्चों। क्या है? तो एक प्रोटीन पाचक एंजाइम है जो काफी पावरफुल होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। पेप्सिनोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? पेप्सिनोजन किसके द्वारा स्रावित होता है? मुख्य कोशिका, मास्टर कोशिका, बीटा कोशिका या पराइटल कोशिका?
जी बिल्कुल दीक्षा, एग्जाम में भी आएगा बच्चों, इतना भी टफ नहीं है, एग्जाम में आ जाएगा। मॉडरेट क्वेश्चन है, दो चार ही टफ है। अब इतना भी मत आप लोग बोलने लगे कि आपके सिलेबस से बाहर का है, बिल्कुल आपके सिलेबस का है। और मैक्सिमम क्वेश्चन हमने चक्षु से भी उठाए हैं इसमें। और राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों 15 का? तो 15 का राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right बच्चों, ठीक है। मुख्य कोशिका से बच्चों, मुख्य कोशिका से। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। अभी ऊपर हमने देखा भी था बच्चों, 14 नंबर प्रश्न में देखा भी था हमने इसका डिटेल। कड़वे स्वाद का अनुभव कराने में मददगार कलिकाएं जीभ के किस भाग में पाई जाती हैं? कड़वे स्वाद का अनुभव कराने में मददगार कलिकाएं जीभ के किस भाग में पाई जाती हैं बच्चों? जीभ के अग्रभाग में, जीभ के पश्च भाग में, जीभ के बच्चों ये ऊपर वाला तो पश्च है, दूसरा वाला पार्श्व होगा, ठीक है, या फिर जीभ के पिछले भाग में। ऐसा करेंगे तुरंत सभी बच्चे। कड़वे स्वाद का अनुभव कराने में मददगार कलिकाएं जीभ के किस भाग में पाई जाती हैं? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option B, option B is the right, जीभ के पश्च भाग में, जीभ के पश्च भाग में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। एक नवजात में शारीरिक पीलिया को कम करते करने के लिए नर्सिंग क्रिया क्या है? कम करने के लिए नर्सिंग क्रिया क्या है बच्चों? आईवी तरल पदार्थ देना, सिंगल सतह फोटोथेरेपी शुरू करना, डबल सतह फोटोथेरेपी शुरू करना, या बच्चे को बिली कंबल में रखना। सभी बच्चे ऐसा करेंगे तुरंत। और बच्चों संख्या काफी कम है, एक बार वीडियो को शेयर भी कर देंगे आप लोग, और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। अभी काफी कम बच्चों ने वीडियो को लाइक किया है, तो प्लीज बच्चों एक बार वीडियो को लाइक भी आप लोग कर देंगे। एक नवजात शारीरिक, एक नवजात में शारीरिक पीलिया को कम करने के लिए नर्सिंग क्रिया क्या होगी? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option A, option A is the right. IV तरल पदार्थ देना नवजात में शारीरिक पीलिया को कम करने के लिए नर्सिंग क्रिया आईवी तरल पदार्थ प्रदान करना है। यह पदार्थ इंजेक्शन के माध्यम के माध्यम से नसों में दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, निम्नलिखित में से कौन से दांत भोजन को चबाने व बच्चों ये पचाने के काम आते हैं? सभी बच्चे ऐसा करेंगे। निम्नलिखित में से कौन से दांत भोजन को चबाने व पचाने के काम आते हैं? रत्न कृतक चर्वणक के पाचन के लिए। बच्चों ये, ये नहीं होगा, श्रवणक या हो जाएगा अग्र चर्वणक।
सभी बच्चे आंसर कर देंगे। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 18 का option C, option C is the right बच्चों, चर्वणक, चर्वणक बच्चों, ठीक है, चर्वणक is the right answer बच्चों, मोलर हो जाएगा, मोलर। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए, ओके रुपेश कुमारी जी, कोबाल्ट की आवश्यकता होती है, vitamin B twelve, vitamin D, vitamin B two या विटामिन ए हो जाएगा। सभी बच्चे ऐसा करेंगे। किस विटामिन को अपनी सक्रियता के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है? और राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right बच्चों, vitamin B twelve, B twelve को बच्चों एक्टिव होने के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, रक्तचाप की नियमित निगरानी रोकथाम के किस स्तर के अंतर्गत आता है बच्चों? सभी बच्चे आंसर करेंगे, सभी बच्चे आंसर कर देंगे। रक्तचाप की नियमित निगरानी रोकथाम के किस स्तर के अंतर्गत आती है? और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन सी, माध्यमिक बच्चों, माध्यमिक मिडिल बच्चों, माध्यमिक, माध्यमिक रोकथाम के अंतर्गत बीमारी का जल्दी पता लगाने, निवारक उपाय, शीघ्र निदान और उपचार को तैयार करने या पूर्व नैदानिक रोकथाम को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, निम्नलिखित में से कौन हवा को फेफड़े में जाने की अनुमति देता है? निम्नलिखित में से कौन हवा को फेफड़े में जाने की अनुमति देता है बच्चों? महाधमनी, ग्रास नली, हृदय या श्वास नली। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D, option D is the right, श्वास नली बच्चों, ठीक है, श्वास नली जिसे ट्रेकिया कहते हैं, वह नली है जो गले में स्थित स्वर यंत्र यानी लैरिंग्स को फेफड़े से जोड़ती है और यह मुंह से फेफड़े तक हवा जाने का मार्ग भी प्रदान करती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, एक अंग जो अपशिष्ट पदार्थों को शरीर के विभिन्न हिस्से से गुर्दे तक पहुंचाता है वह है, क्या है बच्चों वह? हृदय, फेफड़े, रक्त या अस्थि। सभी बच्चे आंसर कर देंगे और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option C, option C is the right, रक्त बच्चों, रक्त is the right answer. Next प्रश्न निकलेंगे, टी कोशिकाएं कहां परिपक्व होती हैं?
टी कोशिकाएं कहाँ परिपक्व होती हैं? थाइमस में, यकृत में, प्लीहा में या वृक्क में? टी कोशिकाएं कहाँ परिपक्व होती हैं? और थर्ड ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन ए। ठीक है बच्चों, option A is the right, thymus में। टी कोशिकाएं एक प्रमुख लसीकाणु है बच्चों, या एक प्रकार की श्वेत रक्त कोशिका भी कहलाती है, और यह बच्चों थाइमस में परिपक्व होती है, मैच्योर होती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, अमीनो ग्लोबुलिन जो प्लेसेंटल बाधा को पार कर सकते हैं और भ्रूण के संचलन तक पहुंच सकते हैं, कौन से हैं बच्चों वो? सभी बच्चे आंसर कर देंगे। काफी प्रश्न बच्चे हमने चक्षु से उठाए हैं जो अच्छे हैं काफी। सभी बच्चे आंसर कर देंगे तुरंत। और राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? और इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right बच्चों। ठीक है, आई जी जी, ठीक है, आई जी जी एंटीबॉडी है बच्चों, और यह बच्चों भ्रूण के संचलन तक पहुंच सकते हैं सभी बाधाओं को पार, पार करके, क्रॉस करके। फेफड़े में गैस की विनिमय इनमें से किसके द्वारा होती है? फेफड़ों में गैस की विनिमय इस इनमें से किसके द्वारा होती है? श्वास नलिका, कृषिका, श्वास नली या श्वसन। फेफड़े में गैस विनिमय इनमें से किसके द्वारा होती है बच्चों? और राइट आंसर हो जाएगा इसका option B, option B is the right बच्चों, कृषिका के द्वारा। ठीक है, वायु कृषिका के द्वारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, डैश प्रक्रिया में वातावरणीय दाब महत्वपूर्ण होता है। डैश प्रक्रिया में वातावरणीय दाब महत्वपूर्ण होता है, रक्त प्रवाह, मूत्र त्याग, प्रजनन या श्वसन। सभी बच्चे आंसर कर देंगे। डैश प्रक्रिया में वातावरणीय दाब महत्वपूर्ण होता है बच्चों, किसमें? तुरंत सभी बच्चे आंसर कर देंगे। और बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, option D is the right बच्चों, श्वसन प्रक्रिया में वातावरणीय दाब महत्वपूर्ण होता है, option D is the right. Next प्रश्न देख लेंगे, फुफ्फुस धमनी का समान औसत दाब होता है।
फुफ्फुस धमनी का समान औसत दाब क्या होता है? सभी बच्चे आंसर कर देंगे। 26 का फुफ्फुस धमनी का समान औसत दाब होता है और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option B, option B is the right. Zero से 20 एम एम प्रति एच जी बच्चों, 0 से 20 एम एम प्रति एच जी होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। एंडोट्रेकियल ट्यूब डाली जाती है, एंडोट्रेकियल ट्यूब डाली जाती है ग्रास नली में, अमाशय में, श्वास नाल में या नसिका गुहा में? सभी बच्चे आंसर कर देंगे और राइट आंसर हो जाएगा option C, option C is the right बच्चों, श्वास नाल में। ठीक है बच्चों, एंडोट्रेकियल ट्यूब को श्वास नाल में लगाया जाता है जिसकी सहायता से O2 और CO2 का आदान प्रदान आसानी से हो सके। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं बच्चों, खसरा रोग का कारक क्या है? खसरा रोग का कारक क्या है? जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ या कृमि? सभी बच्चे आंसर कर देंगे। खसरा रोग का कारक क्या हो जाएगा बच्चों? और इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, option B is the right बच्चों, विषाणु हो जाएगा। ठीक है, खसरा एक वायरल इन्फेक्शन है जो श्वसन तंत्र को यानी रिस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करता है बच्चों। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। दमा की सबसे उत्कृष्ट व्याख्या की जा सकती है, दमा की सबसे उत्कृष्ट व्याख्या की जा सकती है बच्चों, सभी बच्चे आंसर करेंगे। एक सूजन संबंधी रोग के रूप में, एक निरंतर बढ़ते रोग के रूप में, वायुकोटियल पैलियो को हानि से उपजे श्वसन अवरोधक रोग, एक जटिल अवरोधी विकास जिसमें श्वसन तंत्र में म्यूकस उत्सर्जन होता है। सभी बच्चे आंसर करेंगे। दमा की सबसे उत्कृष्ट व्याख्या की जा सकती है बच्चों और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D, option D is the right बच्चों। एक जटिल अवरोधी विकास जिसमें श्वसन तंत्र में म्यूकस उत्सर्जन होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। निम्नलिखित में से डायबिटीज मेलिटस की सूक्ष्म संवहनी जटिलता को पहचाने। निम्नलिखित में से डायबिटीज मेलिटस की सूक्ष्म संवहनी जटिलता को पहचाने बच्चों।
और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों Option C, option C is the right, nephropathy बच्चों, nephropathy is the right answer बच्चों। डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जो कि माइक्रोवैस्कुलर तथा मैक्रोवैस्कुलर जटिलताओं दोनों में दीनताओं से जुड़ी होती है। नेफ्रोपैथी और न्यूरोपैथी ये डायबिटीज की माइक्रोवास्कुलर जटिलताएं होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, मूत्र के रूप में उत्सर्जित होने वाले पानी की मात्रा प्रतिदिन लगभग डैश होती है, कितनी होती है बच्चों? ऐसा करेंगे तुरंत। मूत्र के रूप में उत्सर्जित होने वाले पानी की मात्रा प्रतिदिन लगभग डैश होती है, एक हजार एम एल, पंद्रह सौ एम एल, सौ एम एल या पांच सौ एम एल। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्टी टू का ऑप्शन बी, पंद्रह सौ एम एल बच्चों, option B is the right. Next प्रश्न निकलेंगे बच्चों, एजोटोरिया क्या है बच्चों? एजोटोरिया क्या है? एजोटोरिया क्या है? मल या मूत्र द्वारा नाइट्रोजन युक्त पदार्थ का अतिरिक्त व मल मूत्र द्वारा नाइट्रोजन पदार्थ का अतिरिक्त स्राव हो जाएगा बच्चों, अतिरिक्त स्राव। मूत्र में प्रोटीन और रक्त की अधिकता, मल में वसा की असामान्य मात्रा का उत्सर्जन, मूत्र में कैल्शियम और पोटेशियम की असामान्य मात्रा का उत्सर्जन। सभी बच्चे ऐसा करेंगे तुरंत। फिफ्टी क्वेश्चन है बच्चों और राइट आंसर हो जाएगा थर्टी थ्री का option A, option A is the right बच्चों, मल या मूत्र द्वारा नाइट्रोजन युक्त पदार्थ का स्राव। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, सेरुमेन यानी मोम का कार्य क्या है बच्चों? सेरुमेन मोम का कार्य क्या है? कान की रक्षा करना, विदेशी पदार्थ को कान और कैनाल से साफ करने में मदद करना, कान के कैनाल को पानी की क्षति से बचाना, या ये सभी। बच्चों ये बाहरी पदार्थ होगा, विदेशी नहीं होगा। थर्टी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन डी, ये सभी हो जाएगा, option D is the right. Next प्रश्न निकलेंगे, न्यूरॉन की वह संरचना जो सूचना प्राप्ति में सहायक है क्या है?
न्यूरॉन की वह संरचना जो सूचना प्राप्ति में सहायक होती है क्या है बच्चों? सेल बॉडी, एक्सॉन, टर्मिनल्स या डेंड्राइट्स। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D, option D is the right, dendrites बच्चों, ठीक है, डेंड्राइट्स। न्यूरॉन की वह संरचना जो सूचना को लेने में सहायक होती है डेंड्राइट्स, डेंड्राइट्स कहलाती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, मस्तिष्क के किस भाग को सेरिब्रोस्पाइनल द्रव का स्राव होता है? मस्तिष्क के किस भाग से सेरिब्रोस्पाइनल द्रव का स्राव होता है? मस्तिष्क के क्रोप्लेक्स से, मस्तिष्क के वीनस साइनस से, सर्वेनट स्पेस से या उपयुक्त में से कोई नहीं बच्चों। आंसर करेंगे तुरंत सभी लोग। और राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right बच्चों। मस्तिष्क के कोरोप्लेक्सिस से, मस्तिष्क के कोरोप्लेक्सिस से बच्चों, ठीक है, सेरिब्रोस्पाइनल द्रव का श्रावण होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, मांसपेशी सामान्य समन्वय कम होता है निम्न के क्षतिग्रस्त होने से। मांसपेशी में समन्वय कम हो जाता है किसके क्षति से बच्चों? हाइपोथैलेमस के क्षति होने से, प्रमस्तिष्क के नुकसान या क्षतिग्रस्त होने से, मध्य मस्तिष्क के क्षतिग्रस्त होने से, ऑप्शन डी मेरिकल से, सॉरी मेरिल से। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 37 का ऑप्शन डी मेरिल से बच्चों, सॉरी ऑप्शन बच्चों बी हो जाएगा, प्रमस्तिष्क हो जाएगा बच्चों, प्रमस्तिष्क हो जाएगा इसका, प्रमस्तिष्क। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भाग खाने की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है? बच्चों एक मिनट, इसका बच्चों हो जाएगा ये बच्चों सेरिबेलम यहाँ होना चाहिए था, I am sorry, इसका बच्चों यहाँ पे सेरिबेलम होना चाहिए था, ठीक बच्चों, और इसी के क्षतिग्रस्त होने से बच्चों, ठीक है, डी हो जाएगा इसका, ठीक है, 37 का डी हो जाएगा। आंसर करेंगे इसका 38 का, निम्नलिखित में से कौन सा भाग खाने की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है बच्चों? हाइपोथैलेमस, पीयूष ग्रंथि, पेनियल ग्रंथि या अग्नाशय ग्रंथि। सभी बच्चे आंसर कर देंगे तुरंत। और इसका राइट आंसर हो जाएगा 38 का option A, option A is the right, hypothalamus बच्चों, option A is the right. Next प्रश्न निकलेंगे, मेनिंगोकोकल मेनिंजाइटिस का टीका कितने समय के लिए प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? मेनिंगोकोकल मेनिंजाइटिस का टीका कितने समय के लिए प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? 5 वर्ष, 2 वर्ष, 3 वर्ष या 4 वर्ष?
और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन सी, तीन वर्ष बच्चों, ठीक है, तीन वर्ष के लिए प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, नेत्र रेटिनॉल परत के शालकाओं और शंकु को संशोधित किया जाता है। नेत्र रेटिनॉल परत के शालाकाओं और शंकु को संशोधित किया जाता है। एक ध्रुवीय न्यूरॉन्स, बहुध्रुवीय न्यूरॉन्स, द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स या इनमें से कोई नहीं। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन सी, द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स। ठीक है बच्चों, नेत्र रेटिनॉल परत के छड़ और शंकु को द्विध्रुवीय न्यूरॉन्स के द्वारा संशोधित किया जाता है बच्चों। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, बीएमडी परीक्षण किया जाता है किसके पहचान के लिए बच्चों? किसकी पहचान करने के लिए बीएमडी परीक्षण किया जाता है? डेंगू के, मलेरिया, ऑस्टियोपोरोसिस की या इनमें से कोई नहीं। सभी बच्चे आंसर कर देंगे। और बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑस्टियोरोसिस। ऑस्टियोरोसिस की जांच के लिए बच्चों पहचान करने के लिए बीएमडी परीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, दमा रोग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ध्यानपूर्वक बच्चों ऑप्शन को आप देख लें, फिर करें इसका आंसर। सभी बच्चे पहले ध्यानपूर्वक एक बार ऑप्शन को पढ़ लें, क्वेश्चन को पढ़ लें, फिर आप आंसर करें। दमा रोग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 42 का option D, option D is the right. एक और दो और तीन, तीनों के तीनों बच्चों कथन सही है, तीनों कथन सही है। यह एक एस्परजिलस फ्यूमिगेटस नामक कवक द्वारा होता है। यह एक श्वास संबंधी व्याधि यानी रोग है, डिजीज है। इस रोग में फेफड़े की सूक्ष्म नलिकाओं में सिकुड़न आ जाती है, जिससे श्वास लेने में कठिनाई होती है। तीनों स्टेटमेंट बच्चों सही है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, एक बेहोश रोगी के लिए मुंह की देखभाल प्रदान करने के लिए आदर्श स्थिति है। एक बेहोश रोगी की मुंह की देखभाल के लिए बच्चों आदर्श स्थिति क्या है? फाउलर स्थिति, पार्श्व स्थिति, चित्त स्थिति या घुटना छाती स्थिति। और इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, option B is the right बच्ची, पांव स्थिति बच्चों। ठीक है, पार्श्व होगा बच्चों, ये पांव नहीं होगा, ये पार्श्व होगा, पार्श्व स्थिति। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, खसरे का टीका का प्रशासन मार्ग है। खसरे के टीका का बच्चों आपके कमेंट थोड़ा सा देखना भी टफ है। हाँ बच्चों एक्चुअली आज थोड़े टफ क्वेश्चन हैं तो आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दें, इसलिए हमने कमेंट नहीं देखा आज। जी दीपिका, चंदा, सोनम, आज बच्चे काफ़ी गुस्से में हैं। जी मुरली जी, अभी बच्चों पाँच छः क्वेश्चन है, देख के फिर बात करते हैं, ठीक है। खसरे के टीके का प्रशासन मार्ग क्या हो जाएगा? और 44 का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तो 44 का राइट आंसर हो जाएगा option B, option B is the right. अवत्वची, अवत्वची हो जाएगा बच्चों खसरे के टीके का प्रशासन मार्ग। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, निम्नलिखित में से किस एक को मनुष्य के लिए अंतिम उपाय की औषधि के रूप में माना जाता है? निम्नलिखित में से किस एक को मनुष्य के लिए अंतिम उपाय की औषधि के रूप में माना जाता है? सभी बच्चे आंसर कर देंगे और राइट आंसर हो, हो जाएगा बच्चों इसका ऑप्शन सी, क्लोरोफेम्पनिकोल। बच्चों क्लोरोफेम्पनिकोल हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, जहर निगलने पर निम्नलिखित में से कौन कार्यवाही प्राथमिक उपचार के हिस्से के रूप में नहीं की जानी चाहिए? जहर निगलने पर निम्नलिखित में से कौन कार्यवाही प्राथमिक उपचार के हिस्से के रूप में नहीं की जानी चाहिए? रोगों की श्वास, रोगों की श्वास नाड़ी होगा बच्चों, यहाँ पे ना ही नहीं होगा, नाड़ी होगा। श्वास नाड़ी और चेतना के असर की जांच करते रहें। पौधों, खाली पैकेट और कंटेनरों जैसे सुराग खोजें। रोगी को स्पष्ट तरल पदार्थ पिलाएं और उल्टी से को प्रेरित करें। यदि अनुत्तरदायी है तो वायु मार्ग खोलें और श्वास की जांच करें। जहर, जहर निगलने पर निम्नलिखित में से कौन कार्यवाही प्राथमिक उपचार के हिस्से के रूप में नहीं की जानी चाहिए? बच्चों नहीं की जानी चाहिए, ऑप्शन देख लेना, नहीं की जानी चाहिए, क्या की जानी चाहिए ये नहीं पूछा गया है। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन सी, रोगी को स्पष्ट तरल पदार्थ पिलाएं और उन्हें प्रेरित, उल्टी को प्रेरित करें बच्चों, उन्हें उल्टी को प्रेरित करें। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, बीएलएस के उद्देश्य में शामिल है, बीएलएस के उद्देश्य में शामिल है बच्चों C A B, A B C, B A C या बी सी ए।
अब तो ये क्लास के बाद एक बार गूगल करना कि बेलेस क्या होता है, और आंसर में जो हम बताएँगे उसको भी गूगल करके देख लेना एक बार। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option A, option A is the right, option A is the right, C A B, C A B is the right answer बच्चों। ठीक है, मैं बता दूँ बेलेस का फुल फॉर्म होता है बच्चों basic life support, basic life support, और सी ए बी का फुल फॉर्म होता है चेस्ट कंप्रेशन, एयरवे मेंटेनेंस और ब्रीथिंग। ठीक है, चेस्ट कंप्रेशन, एयरवे मेंटेनेंस और ब्रीथिंग, तीन शब्द हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। जब रोगो, जब रोगी बच्चों, जब रोगी कार्डियक अरेस्ट से गुजर रहा हो तब निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य पहले किया जाना चाहिए? जब रोगी कार्डियक अरेस्ट से गुजर रहा हो तब निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य पहले किया जाना चाहिए बच्चों? और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option C, option C is the right. खुले वायु मार्ग को स्थापित करें, खुले वायु मार्ग को स्थापित करें। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। हीट स्ट्रोक से शिकार व्यक्ति को बचाने के लिए कार्यवाही क्या है? हीट स्ट्रोक से शिकार व्यक्ति को बचाने के लिए कार्यवाही क्या है? मौखिक तरल देना, पीड़ित को हवा देना, पीड़ित को गर्म वातावरण से दूर रखना या पीड़ित के ऊपर पानी छिड़कना। और राइट आंसर हो जाएगा इसका option C, option C is the right, पीड़ित को गर्म वातावरण से दूर रखना। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। जब 10-14 दिनों से अधिक समय तक रहता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? इजी प्रश्न है। जब 10-14 दिनों से अधिक समय तक रहता है तो उसे कहते हैं पेचिस, तीव्र पानी जैसा 10, लगातार 10 या ऑप्शन डी ये सभी। और राइट आंसर हो जाएगा option C, option C is the बच्चों राइट, लगातार 10। और ये हमारे 50 क्वेश्चन संपन्न होते हैं। अभी आपके जो भी कमेंट्स हैं हमें कर सकते हैं, पूछ सकते हैं बच्चों, ठीक है, क्योंकि क्लास के बीच में आज मैंने कुछ भी, अ, कमेंट भी नहीं पढ़े। और थैंक यू सो मच बच्चों आप सभी को। लेकिन स्कोर पहले बताओ अपना, फिर जाना है, इतनी भी जल्दी क्या है बच्चों? सभी बच्चे तुरंत एक बार स्कोर बताएँगे। जी बिल्कुल, अ, शिवांगी ने भी, अ, सही फुल फॉर्म किया है, दीपिका सिंह ने भी सही फुल फॉर्म किया है। और बच्चों क्लास कैसी लगी एक बार कमेंट में बताएँगे। एंड अपना स्कोर तो तुरंत सभी बच्चे लिखेंगे, स्कोर तुरंत लिखेंगे सभी लोग। प्रिंसी, इसमें प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन है, काफी इंक्लूड है, मिक्सअप क्वेश्चन है, इसमें हर तरह के क्वेश्चन इंक्लूड है। अ, ओके दीपिका, अ, देखते हैं बच्चों कल टेस्ट लगवाते हैं, ठीक है, कल टेस्ट करवाते हैं।
Thank you बच्चों आप सभी को। जी आज क्वेश्चन मैंने जानबूझ के थोड़े से टफ रखे थे। जी बिल्कुल सुनीता, क्वेश्चन तो आएंगे ही बच्चों, ऐसे क्वेश्चन तो आएंगे ही, बिल्कुल आएंगे। इसमें, अ, जो भी हमारे क्वेश्चन है इसमें से शायद ही बच्चों कोई क्वेश्चन हो जो पूछा जाने वाला ना हो, इसमें से कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है, बहुत टफ नहीं थे। ओके बच्चों, ओके बाय बाय बच्चों, मिलते हैं सेकंड क्लास में। Thank you so much बच्चों, God bless you. Okay bye bye.